नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों इस दुनिया में पैदा होने वाला हर एक चीज, हर एक पेड़ पौधा, जड़ी बूटी हमारे लिए फाइदे मंद है लेकिन हम अंजान हैं उनके फाइदों से अक्सर उन जड़ी बूटी, उन पेड़ पौधोग बारे में न जानने के वज़े से हम उनका उप्योग नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों देख लीजे, पहचान लीजी, ऐसे में आज मैं आप लोगों के सामने कुनरू का पौधा लेकर आया हूँ या कुनरू एक तरह से सबजी है, जहां दोस्तों या कुनरू एक सबजी है, वहीं एक बहुत अच्छा आयरवेदी का उसदी भी है क्योंकि हमारे सरीर में होने वाले बहुत सारे रोग को ठीक करने के ताकत इस सब्जी के अंदर है जिसे हम कुन्रूग नाम से जानते हैं दोस्तों यह कुन्रूग का पौधा एक बेलनुमा पौधा होता है जो कि किसी ने किसी पेड के ऊपर चल कर फैलता है इसके पतते अंगूर के पततों से थोड़े मोडे मिलते जुलते होते इसके फूल सफेज़ सफेद खुबसूरत दिखाई देती हैं तो देख लिजे दोस्तों मैं आपको दोनों फल दिखा दे रहा हूं हरा हरा वाला भी और लाल लाल जो दिखाई दे रहा है वो भी तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं आप इस आइरवेदी को नस्पत्ति को पहचान चुके होंगे तो आओ चलो अब इसके फायदे बारे में चाने किया किया हमारे सरीर के लिए कितना पाइदेमंद है और हम इसके इस्तमाल से किन-किन को ठीक कर सकते हैं तो दोस्तों सबसें पहला फायदा मैं आपको यदा बता देता हूं कि ब्लडब पेसर हाई होने से बहुत सारे लोग इस दुनिया में परेशान है लिएक tragis अगर किसी को blood pressure high है तो वह सुबा सुबा बासी मूँ करीबन चार से लेकर पांच कुन्रू कच्चा चबा चबा कर खाए और करीबन तीन गिलाज पानी पीए तो आट दस दिन के अंदर उसका जो बिमारी है BP का blood pressure का वह बिमारी बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा और फिर उसे हमेशा अंग्रेजी दवा खाना नहीं पड़ेगा इतना फाइदे मन्द होता है दोस्तों blood pressure रोगियों के लिए या कुन्रू दोस्तों इस कुन्रूग पत्तों से आप तोचा रोग को भी नश्ट कर सकते हैं अगर किसी दाद खाज कुझनी होता इसके पत्तों को पीस कर आप तोचा को पर लेब कीजिए तो वह तोचा रोग ठीक हो जाता है तो दोस्तों एक तरह सी अभी बहुत अच्छा अच्छा अगर हमारी जानकारी लाबदायग हो फाइदे मंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्क्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आइरवेदी